Shizo News, हर खबर आप तक।
इस समाचार के प्रायोजक हैं आर आर टी स्कूल। अच्छी शिक्षा के लिए आज ही करवाएं रजिस्ट्रेशन। संपर्क करें nine four seven two six nine three nine double four. इस समाचार।
नमस्कार, स्वागत है आपका Shizo News में। अभी हम खड़े हैं शहर से सटे दरभंगा एन एच संतावन के बगल में लश्करीपुर पंचायत अंतर्गत आने वाली मिठनसराय माधोपुर गांव में, जहां श्री श्री ललिता त्रिपुर सुंदरी दस महाविद्या धाम मंदिर का भव्य निर्माण कार्य प्रारंभ है। और आप देख सकते हैं कि इस मंदिर के निर्माण कार्य के लिए मजदूर लगातार दिन रात एक करके यहाँ पे मेहनत कर रहे हैं। और इस मंदिर के विषय में बताया जाता है कि इस मंदिर में दस महाविद्या देवी का भव्य प्रतिमा स्थापना किया जाएगा। आपको बता दें कि इस मंदिर में माँ काली, तारा, महाविद्या, षोडशी, भुवनेश्वरी, भैरवी, छिन्नमस्तिका, धूमावती, बंगलामुखी व ललिता त्रिपुर माँ का प्रतिमा स्थापित किया जाना है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं मंदिर निर्माण कार्य में मजदूर मंदिर के निर्माण में लगे हुए हैं और यहाँ पे ग्रामीण भी उपस्थित है। आपको बता दें कि इस मंदिर के निर्माण के लिए इस भूमि को दान देने वाले दानकर्ता pandit dhiraj jha धर्मेश जी जो यहाँ उपस्थित है। और आइए हम उनसे जानते हैं कि इस मंदिर के विषय में कि क्या उद्देश्य के तहत इस मंदिर का निर्माण कार्य किया जा रहा है।
सबसे पहले सभी दर्शकों को जय माता की, जय श्री राधे। जैसा कि अभी इन्होंने कहा, मैं भूमि को डोनेट नहीं किया हूँ, ये भूमि तो माँ की है और समाज के सभी जाति धर्म के लोगों के सहयोग से ये भव्य विशाल मंदिर का निर्माण किया जा रहा है। निजी भूमि को सार्वजनिक करते हुए इस मंदिर का निर्माण इसलिए किया जा रहा है, जो आजकल जितने भी मंदिर हैं सभी मंदिर अक्सर बिहार सरकार के अंदर बनाया गया जो गैर कानूनी है और आगे चल के वह मंदिर विवादित हो जाता है। स्वार्थ बस उस मंदिर में लोग तरह तरह की गलत प्रक्रियाएं देने शुरू कर देते हैं। तो हमारा ये सोच है जो यह मंदिर पूरे उत्तर बिहार को धार्मिक और आध्यात्मिक रूप से गौरवान्वित करने वाला, सनातन धर्म को जीवंत करने वाला, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र रंक राजा वेश्या ब्रह्मचारी सबको धर्म के सूत्र में बांधने वाला हो, इसी उद्देश्य से हम ये दसमहाविद्या मंदिर का निर्माण कर रहे हैं।
मंदिर के अंतर्गत क्या इसकी खासियत होगी?
मंदिर के अंदर खासियत ये होगी जो इस मंदिर में भव्य विशाल 125 किलो के श्री यंत्र की स्थापना होगी जो उत्तर बिहार में नहीं है।
इस मंदिर के अंदर जितने देवी देवताओं की स्थापना होगी, जैसे नवदुर्गा में नौ भगवती आती हैं, वैसे दस महाविद्या में दस माताएँ आती है, जो जिसमें श्रीकुल और कालीकुल। कालीकुल अघोर पंथ वाले उनकी आराधना करते हैं और श्रीकुल की आराधना वैष्णव पंथ वाले करते हैं, वैष्णव संप्रदाय के लोग करते हैं। हम सभी वैष्णव हैं, इसलिए हम श्रीकुल को मुख्य बना करके राज राजेश्वरी ललिता त्रिपुर सुंदरी का मुख्य मंदिर बनाएँगे और दस मंदिर अन्य बनाएँगे। ये ग्राउंड फ्लोर पे पहले मंजिल में सामूहिक दीन अनाथ गरीब लाचार बेसहारों के शादी विवाह भंडारा यज्ञ आयोजनों की व्यवस्था के लिए बड़ा सा हॉल बनाएँगे, जो सामूहिक विवाह भवन होगा। पीछे लोगों के आए हुए लोगों को रहने के लिए इसमें धर्मशाले की व्यवस्था की जाएगी। चार मंजिल का यह भव्य विशाल मंदिर होगा और सभी के सहयोग से यह मंदिर बनेगा। इस मंदिर पे कोई भेदभाव नहीं होगा। जितने भी संसार में जीव हैं, सभी इस मंदिर में आकर ईश्वर की आराधना करेंगे और अपने आप में शांति की अनुभूति करेंगे।
मंदिर उत्तर बिहार की सबसे बड़ी मंदिर देखी जा रही है, इस पे क्या कुछ कहेंगे?
देखिए, ये तो माँ की प्रेरणा है। इससे पहले भी मैं कई मंदिरों को बनवा चुका हूँ। माँ के प्रति ऐसा लगाव है, मैं तो अपना सौभाग्य समझता हूँ जो माँ दस महाविद्या इस कार्य को करने के लिए मुझे चुना है, मुझे उपयुक्त समझा है। और हम ही नहीं, पूरे मीठन सराय माधोपुर ग्रामवासी या हमसे जुड़े हजारों लाखों भक्त इस कल्याणकारी कार्य में अपना तन मन धन सर्वस्व अर्पण करके इस निर्माण को सुलभ बना रहे हैं।
तो ये थे हमारे साथ मंदिर निर्माण कार्य में अपनी प्रमुख भूमिका निभाने वाले pandit dhiraj jha धर्मेश जी, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि मंदिर निर्माण में समाज कल्याण हेतु और दस महाविद्या देवी की स्थापना हेतु इस मंदिर का निर्माण कार्य प्रारंभ है। आइए हम यहाँ पे जानते हैं कुछ अन्य ग्रामीणों से और क्या कुछ कहते हैं इस मंदिर के विषय में। क्या इस मंदिर का उद्देश्य को लेकर के जो मंदिर स्थापना हो रही है, इस पे क्या कुछ कहेंगे आप लोग?
यहाँ मंदिर बनने से समाज का हमारा बनेगा, इससे अच्छा होगा, भला होगा, सब सभी आदमी का भलाई होगा इसमें।
ग्रामीण हेमंत झा, हमारे गाँव में दसमहाविद्या मंदिर बनने जा रहा है, उसका शुरुआत हो चुका है, फाउंडेशन का काम भी हो गया है और ये हमारे लिए बहुत ही अच्छी बात है कि हमारे गाँव का विकास हो रहा है, धर्म का विकास हो रहा है। जय श्री राधे।
मिठनसराय माधोपुर में दस महाविद्या मंदिर pandit dhiraj jha धर्मेश के द्वारा बनवाया जा रहा है, जो एक सामाजिक कल्याण के लिए हम जहां तक इनको जानते हैं हमेशा समाज के लिए ये तत्पर रहे हैं, कुछ न कुछ समाज में विकास के लिए करते आए हैं।
और हम लोग तो इनके एज ए चेला के रूप में हैं, ज्ञान लेने का ही रूप कार्य करते हैं। और हम लोग को बहुत खुशी है कि दस महाविद्या मंदिर एक बहुत ही विशाल मंदिर मिठनसराय माधोपुर में बन रहा है। मेरा नाम छोटू उपाध्याय हुआ, ब्रह्मपुर करमन पंचायत मोतीपुर अंचल का निवासी हूँ। जय श्री राधे।
तो आपने देखा और सुना, यहाँ मंदिर कार्य प्रारंभ है और यहाँ पे हमने इस मंदिर के मुख्य निर्माणकर्ता धीरज झा से भी वार्तालाप किए और यहाँ पे अन्य ग्रामीणों से भी वार्तालाप किए। और जैसा कि संभावना लगता है इस मंदिर को बनने में पाँच साल की अवधि का एक समय लिया गया है और इनके द्वारा जो बताया गया कि इस मंदिर में समाज कल्याण हेतु हर तरह की व्यवस्था की जाएगी। मैं दिलजीत गुप्ता, संवाददाता, Shizo News, Muzaffarpur.